साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग Ghatana Chakra पब्लिकेशन के आर्थिकी भारत एवं विश्व 2022-23 को देख रहे हैं और इस पुस्तक के जो वैश्विक सूचकांक वाला सेक्शन है उसको आज के दिन कवर करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मानव विकास सूचकांक 2020 के बारे में। तो 15 दिसंबर 2020 को मानव विकास रिपोर्ट 2021 जारी की गई। यह रिपोर्ट जो है वर्ष 2019 के आंकड़ों के आधार पर विश्व के एक सौ नवासी देशों के मानव विकास के स्तर का आकलन करती है। 189 देशों के स्तर का आकलन करती है। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, एचडीआई के आकलन हेतु वर्तमान प्रविधि जो है उसमें तीन संकेतकों को शामिल किया गया। ये तीन संकेतक कौन से याद रखिएगा, जीवन प्रत्याशा सूचकांक, शिक्षा सूचकांक और आय सूचकांक। अब मानव विकास सूचकांक 2020 की यदि बात करें तो इसमें 189 देशों को कवर किया गया है और इन को प्राप्तांकों के आधार पर चार वर्गों में विभाजित किया गया। अब ये वर्ग कौन-कौन से हैं? तो पहला जो है जिनकी रैंक या जिनके अंक 0.8 या उससे अधिक एचडीआई मूल्य वाले छाछठ देश जो हैं, जिनकी रैंक 1 से छाछठ रैंक तक है, ये अति उच्च मानव विकास वर्ग में है। वहीं 0.7 से लेकर के 0.799 एचडीआई मूल्य वाले 53 देशों को, जिनकी रैंक 67 से लेकर के 119 रैंक तक है, इनको उच्च मानव विकास वर्ग में। इसके अतिरिक्त जो तीसरी कैटेगरी है 0.55 से लेकर के 0.699 एचडीआई वाले मूल्य वाले 37 देशों जिनकी रैंक 120 से 156 रैंक तक है को मध्य मानव विकास वर्ग तथा जो चौथी कैटेगरी है 0.55 से कम अंक पाने वाले 33 देशों जिनकी रैंक 157 से 189 रैंक है, इनको निम्न मानव विकास वर्ग में रखा गया है। तो इस एचडीआर 2020 में प्रथम पांच स्थानों पर कौन है? पहले स्थान पर यहाँ पर नॉर्वे है, दूसरे पे आयरलैंड है, तीसरे पे स्विट्जरलैंड है, चौथे पे हांगकांग और पांचवें पे आइसलैंड। यदि भारत की बात करें तो भारत एचडीआर 2020 में 0.645 अंकों के साथ 131 में 131वें स्थान पर है और 131वें मतलब यह जो है 120 से 156 रैंक के मध्य में है और इस प्रकार से यह जो भारत है वो मध्य मानव विकास वर्ग के तहत आता है। आगे बात करते हैं आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग 2021 के बारे में। तो इसे स्विट्जरलैंड के लुसाने में जारी किया गया है और इस रैंकिंग में 64 देशों को शामिल किया गया है। और इस रैंकिंग में स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड जो है विश्व की सबसे अधिक प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था के रूप में शीर्ष स्थान पर है, दूसरे स्थान पर स्वीडन है, तीसरे पर डेनमार्क है, नीदरलैंड चौथे स्थान पर है और सिंगापुर जो है पांचवें स्थान पर, पांचवें स्थान पर है। और वेनेजुएला जो है इस रैंकिंग में चौंसठ देशों में सबसे निचले पायदान पर स्थित है। यदि भारत की बात करें तो भारत आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग 2021 में विश्व की 43 तिरालीसवीं सर्वाधिक प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था है चौंसठ देशों में। और इसकी जो पिछली रैंकिंग 2020 की रही है उसमें भी 43 ही रैंक पर थी, मतलब कि पिछले वर्ष की रैंकिंग से कोई परिवर्तन नहीं हुआ है।
आगे बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 के बारे में। तो 23 फरवरी 2020-22 को यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वैश्विक नवाचार नीति केंद्र ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 का दसवां संस्करण जारी किया गया है। इस सूचकांक में 55 अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया है, जो वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद में 90% से अधिक का योगदान करती हैं। इस सूचकांक में 50 विभिन्न संकेतकों के आधार पर इन 55 देशों में बौद्धिक संपदा अवसंरचना का मूल्यांकन किया गया है। और इस वर्ष इस सूचकांक में संयुक्त राज्य अमेरिका पहले नंबर पे, यूनाइटेड किंगडम दूसरे पे है, जर्मनी तीसरे पे है, स्वीडन चौथे पर, फ्रांस पांचवें स्थान पर है। वहीं भारत की बात करें तो भारत इन 55 देशों में 43वें स्थान पर है, तिरालीसवें स्थान पर है। भारत के अतिरिक्त ब्रिक्स देशों की बात करें तो चीन चौबीसवें पे है, रूस बत्तीसवें पे है, ब्राजील छत्तीसवें नंबर पे है और दक्षिण अफ्रीका पैंतालीसवें स्थान पर है। तो यहाँ पर यदि कोई भारत से पीछे है तो वो दक्षिण अफ्रीका है ब्रिक्स देशों में। आगे देखते हैं, देखिए सूचकांक में भारत के अतिरिक्त शामिल एकमात्र जो दक्षिण एशियाई देश है वो पाकिस्तान, जिसकी रैंक 53 है, 55 देशों में 53वें स्थान पर है। आगे बात करते हैं भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2021 के बारे में। तो अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जिसका सचिवालय बर्लिन जर्मनी में है, के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे से प्रतिवर्ष भ्रष्टाचार बोध सूचकांक जारी किया जा रहा है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को जारी किया जाता है और इस बार इसका जो है सत्ताईसवां संस्करण, वार्षिक संस्करण जारी किया गया है। इसमें कुल 180 देशों को रैंकिंग दी गई है। ये रैंकिंग जो है जीरो से 100 अंकों तक विस्तारित है, जिसमें जीरो का अर्थ है सर्वाधिक भ्रष्ट, हाईली करप्ट और 100 का अर्थ है सर्वाधिक ईमानदार, वेरी क्लीन। इस सूचकांक में डेनमार्क, न्यूजीलैंड तथा फिनलैंड, इन तीनों को 88 अंकों के साथ पहले स्थान पर रखा गया है। पहले स्थान पर कौन-कौन है? डेनमार्क, न्यूजीलैंड तथा फिनलैंड है। इसके पश्चात नॉर्वे, सिंगापुर तथा स्वीडन को संयुक्त रूप से इनका स्कोर 85 है और संयुक्त रूप से चौथे स्थान पर है और स्विट्जरलैंड 84 अंक के साथ सातवें स्थान पर है। इस सूचकांक में भारत को मालदीव के साथ संयुक्त रूप से 85वें स्थान पर रखा गया है। अस-, 180 देशों में पचासीवीं, 85वीं रैंक दी गई है भारत एवं मालदीव को। इन दोनों का संयुक्त, इन दोनों का जो स्कोर है वो कितना है? 40 है। यदि भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2020 की बात करें तो गत वर्ष के सूचकांक में भी भारत 40 स्कोर के साथ छियासवें स्थान पर, मतलब स्कोर सेम था, परंतु उस साल रैंकिंग 86 थी, इस बार रैंकिंग 85, मतलब एक अंक का सुधार हुआ है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के बारे में बात करें तो इसको आर्थिक स्वतंत्रता के मापन हेतु प्रसिद्ध अमेरिकी think tank, think tank the Heritage Foundation एवं द वॉल स्ट्रीट जर्नल द्वारा प्रतिवर्ष आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक का प्रतिपादन किया जाता है और इस बार जो है इसका अट्ठाईसवां संस्करण जारी किया गया है। अट्ठाईसवां संस्करण जारी किया गया है। इसको उन्नीस सौ पंचानवे से जारी किया जा रहा है और इसमें कुल 177 देशों को रैंकिंग प्रदान की गई, 177 देशों को रैंकिंग दी गई है। यद्यपि इस सूचकांक में एक सौ चौरासी देशों को शामिल किया गया है, एक सौ चौरासी देशों को शामिल किया गया, परंतु सात देश कौन-कौन से? Iraq, Libya, Liechtenstein, Somalia, Syria, Afghanistan और यमन को कोई रैंक प्रदान नहीं की गई है। इस सूचकांक में शीर्ष स्थान पर सिंगापुर है, नंबर एक पे सिंगापुर है, दूसरे पे स्विट्जरलैंड, तीसरे पे आयरलैंड, चौथे पे न्यूजीलैंड है और पांचवें पे लग्जमबर्ग है और भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर है। तो ध्यान रखिएगा, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर है। इसी प्रकार से मानव विकास सूचकांक में भी एक सौ इकतीसवें स्थान पर था। ठीक है, मानव विकास सूचकांक 2020 में जो है भारत एक सौ इकतीसवें पे है। तो इस प्रकार आप रिलेट कर सकते हैं कि जब मानव विकास सूचकांक, जैसे जैसे मानव विकास होगा वैसे वैसे आर्थिक, आ, उसकी आर्थिक स्वतंत्रता बढ़ेगी। तो आप दोनों की बराबर है, मानव विकास सूचकांक में 131 है और यहाँ पर भी 131 है। इस प्रकार से आप रिलेट करके इसको याद रख सकते हैं। इस सूचकांक में अंतिम पांच स्थान पर उत्तर कोरिया 177 नंबर पे है, वेनेजुएला 176 पर है, क्यूबा 175 पे है, सूडान जो है 174 पे और जिम्बाब्वे 173 स्थान पर है। आगे बात करते हैं वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 के बारे में। इसे Institute for Economics and Peace के द्वारा जारी किया गया और यह इसका नौवां संस्करण है, नौवां वैश्विक आतंकवाद सूचकांक है। देखिए 2007 में स्थापित Institute for Economics and Peace एवं वैश्विक थिंक टैंक टैंक जिसका मुख्यालय ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में स्थित है। तो ध्यान रखिएगा, Institute for Economics and Peace एक थिंक टैंक है जिसकी स्थापना 2007 में ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में हुई थी। इस सूचकांक में विश्व की कुल जनसंख्या के 99.7% का प्रतिनिधित्व करने वाले एक देशों को या एक सौ देशों में आतंकवादी गतिविधियों का तुलनात्मक अध्ययन करके आतंकवाद और उसके प्रभाव का तथ्यात्मक विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। इसमें शून्य से दस तक के अंकों अंकों में देशों को श्रेणीबद्ध किया गया है। शून्य का अर्थ है आतंकवाद से प्रभावित नहीं है और दस का अंक का अर्थ है, दस का अर्थ है आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित। अफगानिस्तान इस सूचकांक में दस अंकों में से 9.109 अंकों के साथ पहले स्थान पर है। इसके अतिरिक्त यदि देखें तो दूसरे नंबर पे इराक है, तीसरे पे सोमालिया है, बुर्किना फासो चौथे पे है और सीरिया पांचवें नंबर पे है। यदि भारत की बात करें तो 7.432 अंकों के साथ भारत जो है बारहवें स्थान पर स्थित है। आगे बात करते हैं जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 के बारे में। इसे जर्मन वॉच और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट द्वारा संयुक्त रूप से 9 नवंबर 2021 को जारी किया गया। यह इसका सत्रहवां संस्करण है। इसका पहला संस्करण 2005 में जारी किया गया था।
देखिए, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में 76.67 अंकों के साथ डेनमार्क जो है शीर्ष स्थान पर है। शीर्ष तीन स्थानों पर तीन स्थान रिक्त रखे जाने के कारण यदि देखा जाए तो डेनमार्क सूचकांक में चतुर्थ क्रम पर है। ऐसे देखेंगे शीर्ष स्थान पर है, परंतु क्रम में देखेंगे तो चौथे स्थान पर है। रिपोर्ट के अनुसार प्रथम तीन स्थानों पर कोई भी देश स्थान नहीं बना सका, क्योंकि पेरिस समझौते के लागू होने के बाद भी किसी देश द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरनाक प्रभावों की रोकथाम हेतु पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए, जिसके तहत जो है तापमान को दो डिग्री या 1.5 डिग्री डिग्री सेंटीग्रेड की सीमा तक बनाए रखना है। इस सूचकांक में स्वीडन को पांचवां, समग्र रूप से दूसरा, नॉर्वे को छठा, क्रम से देखेंगे तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है और यूनाइटेड किंगडम को सूचकांक में सातवां और समग्र रूप से चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। दुनिया के दो सबसे बड़े कार्बन उत्सर्जक देश चाइना और संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करें तो चीन जो है अड़तीसवें स्थान पर है और संयुक्त राज्य अमेरिका फिफ्टी फाइव में पचपनवें स्थान पर है। सूचकांक में सबसे नीचे कजाकिस्तान है चौंसठवें नंबर पे, सऊदी अरब तिरसठवें पे है, ईरान जो है वो बासठवें स्थान पर स्थित है। एक सेकेंड, हाँ, जिन्हें सबसे खराब या वेरी पुअर रेटिंग रेटिंग प्रदान की गई है। यदि भारत की बात करें तो भारत जो है, भारत को दसवां स्थान दिया गया है, स्कोर कितना 69.2, तो इसमें दसवें स्थान पर भारत स्थित है। इस वर्ष के सूचकांक भारत की स्थिति में गत वर्ष मतलब पिछले वर्ष की जो रैंकिंग आई थी 2021 की, उसकी तुलना में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है। मतलब इस बार भी दसवें स्थान पर है और पिछले बार भी दसवें स्थान पर ही था। आगे बात करते हैं वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 के बारे में। तो लैंगिक समानता को मापने के लिए बनाया गया सूचकांक सूचकांक है यह, जो विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा 2006 से प्रत्येक वर्ष जारी किया जाता है। यह सूचकांक चार क्षेत्रों में लैंगिक अंतराल परीक्षण के आधार पर जारी किया जाता है। ये चार क्षेत्र कौन से हैं? आर्थिक भागीदारी, आर्थिक भागीदारी एवं अवसर, शैक्षणिक उपलब्धियां, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता तथा राजनीतिक सशक्तिकरण। तो ये जो चार फैक्टर हैं, इन चार फैक्टर को जरूर याद रखिएगा। जो भी आपके जीवन में चार चीजें महत्वपूर्ण, जैसे कि आर्थिक, शैक्षिक, स्वास्थ्य और राजनीति, ये चारों ही इंपॉर्टेंट हैं। इन चारों के बेसिस पर ही ये रैंकिंग तैयार की जाती है। यह सूचकांक जीरो से लेकर के एक के स्कोर के मध्य है। जीरो का अर्थ है पूर्ण लैंगिक असमानता और एक का अर्थ है पूर्ण लैंगिक समानता। इस बार की रैंकिंग में 156 देशों को शामिल किया गया है और इस रैंकिंग में आइसलैंड पहले नंबर पे है, फिनलैंड दूसरे पे है, नॉर्वे तीसरे पे है, न्यूजीलैंड चौथे पे है और स्वीडन पांचवें नंबर पे है। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 में यदि ब्रिक्स देशों की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका अट्ठारहवें नंबर पे है, रूसी संघ इक्कीसवें, इक्कीसवें, एट्टी वनवें नंबर पे है, ब्राजील 93 नंबर पे है, चाइना वन से वन हंड्रेड सेवन, एक सौ सातवें नंबर पे है और भारत जो है इसकी, इसे सबसे खराब है, एक सौ चालीसवें स्थान पर है। एक सौ चालीसवें स्थान पर भारत इसमें है एक सौ छप्पन देशों में।
अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 की। तो देखिए सहस्ता-, सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य एमडीजी दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार पंद्रह के स्थान पर जो है सतत विकास लक्ष्य एसडीजी 2016-2030, जिसे एजेंडा 2030 भी कहते हैं, को 2015 में स्वीकार किया गया, गया था। इसमें 17 मुख्य लक्ष्यों तथा 169 सहायक लक्ष्यों को निर्धारित करते हुए पी फाइव, पी फाइव में क्या है, people, planet, peace, prosperity and partnership पर जोर दिया गया। सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति में हुई प्रगति का आकलन करने के उद्देश्य से हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क एसडीएसएन और बर्ट्समैन सिटफिटंग द्वारा संयुक्त रूप से सतत विकास लक्ष्य सूचकांक और डैशबोर्ड रिपोर्ट 2021 जारी की गई। इस रिपोर्ट में सतत विकास लक्ष्य सूचकांक भी जारी किया गया है। देखिए, इस सूचकांक में संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे सदस्य देशों में से 165 सदस्य देशों को शामिल किया गया है। इन देशों को शून्य से 100 के बीच स्कोर दिया गया है। शून्य का अर्थ है सबसे खराब स्थिति और 100 का अर्थ है सबसे बेहतर स्थिति। इस सूचकांक में प्रथम तीन स्थानों पर फिनलैंड, स्वीडन और डेनमार्क हैं। तो पहले स्थान पर संयुक्त रूप से तीन देश हैं, फिनलैंड, स्वीडन और डेनमार्क हैं। ब्रिक्स देशों में भारत एवं दक्षिण अफ्रीका की रैंकिंग 100 से नीचे, तो भारत की 120वीं है और दक्षिण अफ्रीका की 107वीं रैंक है। इसके अतिरिक्त देखिए जो शेष तीन ब्रिक्स देश हैं, रूसी संघ इसकी 46 रैंक है, चाइना की 57 है और ब्राजील की 61 है। सतत विकास सूचकांक में भारत 60.1 स्कोर के साथ रैंकिंग में 120वें स्थान पर है, जबकि 2020 में 117वें स्थान पर था, मतलब तीन, तीन स्थानों की गिरावट दर्ज की गई है। इस रिपोर्ट में एसडीजी डैशबोर्ड भी प्रस्तुत किया गया, जिसमें प्रत्येक सतत विकास लक्ष्य को किसी रंग जैसे कि हरा, पीला, नारंगी और लाल, मतलब इन चार रंगों से चिन्हित किया गया, जबकि पिछले वर्ष जो है तीन रंगों का इस्तेमाल किया गया था, हरा, पीला, लाल। इस बार चार रंग इस्तेमाल किए गए हैं, मतलब नारंगी भी शामिल किया गया। हरे रंग से चिन्हित किए जाने का तात्पर्य सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर लिया गया है, जबकि पीला और नारंगी रंग यह संकेत देता है कि अभी चुनौतियां, अनेक चुनौतियां अभी शेष हैं, और जबकि लाल रंग यह प्रदर्शित करता है कि देश लक्ष्य प्राप्ति से काफी दूर है। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 की बात करें तो इसका प्रकाशन विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O द्वारा पोर्टलूस, पोर्टुलंस इंस्टीट्यूट, विभिन्न कारपोरेट तथा अकादमिक नेटवर्क भागीदारों एवं जी आई आई सलाहकारी बोर्ड, वैश्विक नवाचार सूचकांक सलाहकारी बोर्ड की साझेदारी में किया गया है। इस संस्करण में नवाचार पर कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव पर ध्यान केंद्रित किया गया है और जी, जी आई आई 2021 अर्थात वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 की गणना दो उप सूचकों के औसत द्वारा की गई है। ये दो उपसूचक कौन से हैं? नवाचार निवेश और नवाचार निर्गत। देखिए, इसे 2007 से प्रकाशित किया जा रहा है और इस बार का जो संस्करण है इसका चौदहवां संस्करण है और इसमें 132 देशों को अर्थव्यवस्था को रैंकिंग प्रदान की गई है। और 2021 का जो थीम है या विषय है इसका, वो क्या है? कोविड नाइन्टीन महामारी के जरिए नवाचार का पता लगाना, tracking innovations through the COVID nineteen crisis. इस सूचकांक में स्विट्जरलैंड जो है शीर्ष स्थान पर है, स्विट्जरलैंड शीर्ष स्थान पर है, स्वीडन दूसरे पे है, अमेरिका तीसरे पे है, यूके चौथे स्थान पर है और वहीं भारत 132 देशों की सूची में छियालीसवें स्थान पर है। कितने स्थान पर है? छियालीसवें स्थान पर है, जबकि 2020 में भारत इस सूची में अड़तालीसवें स्थान पर था, मतलब दो रैंक की रैंक का सुधार हुआ है, 48 से 46 पे पहुंच गए हैं। ब्रिक्स देशों में भारत के अलावा अन्य देशों की स्थिति की बात करें तो ब्राजील 57 पे, चाइना बारह बारहवें नंबर पे है, रूस पैंतालीसवें पे, दक्षिण अफ्रीका 61वें नंबर पर है, इकसठवें नंबर पे, और अंगोला 132वें रैंक के साथ अंतिम स्थान पर है इस सूची में या इस सूचकांक में। आगे बात करते हैं फॉर्चून ग्लोबल 500 सूची 2021। प्रतिष्ठित अमेरिकी व्यावसायिक पत्रिका फॉर्चून द्वारा प्रतिवर्ष राजस्व आय के आधार पर विश्व की पांच शीर्ष 500 कंपनियों को जो है या 500 कंपनियों की सूची फॉर्चून ग्लोबल 500 जारी की जाती है। इस बार जो 2021 की सूची है इसमें अमेरिकी रिटेल कंपनी वॉलमार्ट नंबर एक पर है, दूसरे स्थान पर चीन की कंपनी स्टेट ग्रिड है, तीसरे स्थान पर यूएसए की इंटरनेट सर्विस एवं रिटेल कंपनी अमेजन है। और इस सूची में इस वर्ष सात भारतीय कंपनियां स्थान बनाने में सफल रही, जिनमें से इन सात में से चार सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं। अब ये सात कौन से हैं? तो इसमें टॉप पे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड है, फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, फिर इंडियन ऑयल, फिर ऑयल एंड नेचुरल गैस है, फिर राजेश एक्सपोर्ट है और फिर टाटा मोटर्स तथा सातवें नंबर पे सातवां जो है भारत पेट्रोलियम है। आगे बात करते हैं पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 के बारे में। तो देखिए, दावोस स्विट्जरलैंड में आयोजित विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक के पार्श्व में जून 2020 को पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया। यह एक द्विवार्षिक रिपोर्ट है, इससे पहले 2018 में आया था, अब अगला जो है 2022 में आएगा, जिसे एल विश्वविद्यालय एवं कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा विश्व आर्थिक मंच के सहयोग से निर्मित किया जाता है। इसमें 2020 की जो रैंकिंग है इसमें 180 देशों को 11 श्रेणियों में विभाजित 32 संकेतकों के आधार पर रैंक प्रदान की गई है। इस सूचकांक में डेनमार्क के डेनमार्क 82.5 के स्कोर साथ शीर्ष स्थान पर है। रैंकिंग में जो शीर्ष पांच हैं, डेनमार्क नंबर एक पे है, लग्जमबर्ग दूसरे पे है, स्विट्जरलैंड तीसरे पे है, यूके चौथे पे है और पांचवें पे फ्रांस है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत अंतिम 15 देशों में स्थान प्राप्त किया है। अंतिम 15 180 देशों में घाना के साथ संयुक्त रूप से एक सौ अड़सठवें स्थान पर है, जबकि 2018 में इस सूचकांक में भारत एक सौ सतहत्तरवें स्थान पर था, 177 पे था। और इस बार पिछले बार की अपेक्षा क्या हुआ है, एक सौ अड़सठ पे आ गए, मतलब 9 अंकों का या 9 रैंक का सुधार हुआ है। रैंकिंग में अंतिम पाँच देश पे, अंतिम पाँच देश कौन से हैं? एक सौ अस्सीवें नंबर पे लाइबेरिया है, 179 पे म्यांमार है, 178 पे अफगानिस्तान, 177 पे सियरा लियोन, 176 पे आईडी कोट डी आइवरी आइवरी है। आगे चलते हैं, मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2021 के बारे में बात करें तो दिसंबर 2021 में वाशिंगटन डीसी अर्थात संयुक्त राज्य अमेरिका स्थित कैटो इंस्टीट्यूट और कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा संयुक्त रूप से मानव स्वतंत्रता सूचकांक का सातवां वार्षिक संस्करण जारी किया गया है। देखिए, मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में वर्ष 2019 के उपलब्ध आंकड़ों के आधार पर 165 देशों को शामिल किया गया है, जिसमें देशों को जीरो से लेकर के 10 के मध्य रेटिंग दी गई है। जीरो का अर्थ स्वतंत्रता के संदर्भ में सबसे बदतर स्थिति का सूचक है, जबकि दस, 10 अंक का मतलब सर्वोत्तम स्थिति का होना है। देखिए, इसमें कुल एक सौ पैंसठ देशों को रैंक प्रदान की गई है और यदि एवरेज निकाला जाए एक सौ पैंसठ देशों का तो औसत मानव स्वतंत्रता रेटिंग कितनी आई है, 7.12 रही है। और इसमें शीर्ष जो पाँच देश हैं, नंबर एक पर स्विट्जरलैंड, दूसरे पे न्यूजीलैंड है, तीसरे पे डेनमार्क है, चौथे पे एस्टोनिया है, पांचवें पे आयरलैंड है। और अंतिम पाँच देश कौन से हैं, तो एक सौ पैंसठवें नंबर पे सीरिया, एक सौ चौंसठवें पे वेनेजुएला, तिरसठ पे यमन है, एक सौ बासठ पे सूडान और 161 पे मिस्र है। भारत की जो रैंक है वो एक सौ उन्नीसवीं है। स्कोर कितना है, 6.39। यहाँ ध्यान रखिएगा, वर्ल्ड लेवल पे जो एवरेज है 7.12 है और भारत की कितनी है 6.39, मतलब भारत की जो स्कोर है वो औसत से भी नीचे है। आगे बात करते हैं वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग 2021 के बारे में। तो IMD International Institute for Management Development Competitiveness Centre द्वारा वर्ल्ड टैलेंट रेटिंग 2021 का आठवां संस्करण जारी किया गया है। आईएमडी ने वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग को तीन कारकों के आधार पर तैयार किया गया किया है, निवेश, निवेश और विकास, दूसरा है तत्परता, तीसरा है अपील। वर्ल्ड टैलेंट रेटिंग में या रैंकिंग में प्रति व्यक्ति मध्यम एवं उच्च आय वाली चौंसठ अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया है। इस सूचकांक में प्रथम पाँच स्थानों पर पहले स्थान पर आपका स्विट्जरलैंड है, दूसरे पे स्वीडन है, तीसरे पे लग्जमबर्ग है, चौथे पे नॉर्वे है और पांचवें पे डेनमार्क स्थित है। वहीं वर्ल्ड टैलेंट रेटिंग या रैंकिंग 2021 में शीर्ष 10 स्थानों में से सभी पर यूरोपीय अर्थव्यवस्थाएँ हैं। इस सूचकांक में चौंसठ देशों के देशों की सूची में पिछले वर्ष के बासठवें स्थान के मुकाबले भारत ने छह पायदान की छलांग लगाते हुए छप्पनवें स्थान पर पहुँच गया है। मतलब इससे पहले 2020 की जो रैंकिंग आई थी उसमें भारत बासठवें स्थान पर था और 2021 की रैंकिंग में 56वें स्थान पर, छप्पनवें स्थान पर है, मतलब छह अंकों का सुधार हुआ है।
आगे बात करते हैं लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2021 के बारे में। तो इसे लेगाटम इंस्टीट्यूट द्वारा इस सूचकांक को जारी किया गया है और यह इसका पंद्रहवां संस्करण है। इस सूचकांक में सात क्षेत्रों को एक सौ सड़सठ देशों, सात क्षेत्रों के एक सौ सड़सठ देशों को रैंक प्रदान की गई है। यह सूचकांक तीन कार्य क्षेत्रों, बारह स्तंभों, सड़सठ तत्वों एवं तीन सौ संकेतकों के पर आधारित है। ये बारह स्तंभ कौन से हैं? सुरक्षा एवं संरक्षा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, प्रशासन, सामाजिक पूंजी, निवेश का माहौल, उद्यमिता की शर्तें, बाजार तक पहुंच तथा अवसंरचना, आर्थिक गुणवत्ता, रहन सहन की स्थिति, स्वास्थ्य, शिक्षा एवं प्राकृतिक पर्यावरण। लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2021 में डेनमार्क को पहला स्थान दिया गया है और दूसरे नंबर पे नॉर्वे है तथा न्यूजीलैंड जो है वो एशिया प्रशांत क्षेत्र में सर्वाधिक समृद्ध देश है, जबकि ऐसे देखा जाए तो आठवें स्थान पर है। सूचकांक में जो शीर्ष पांच हैं तो नंबर एक पे आपका डेनमार्क, दूसरे पे नॉर्वे है, तीसरे पे स्वीडन है, चौथे पे फिनलैंड है और पांचवें पे स्विट्जरलैंड है। यदि भारत की रैंकिंग की बात करें तो भारत 101वें स्थान पर, जबकि 2020 में 103वें स्थान पर था, मतलब दो अंकों का सुधार हुआ है। सूचकांक के अनुसार वर्ष 2021 में उत्तरी अमेरिका विश्व का सर्वाधिक समृद्ध क्षेत्र है। इसके साथ ही कुछ फैक्ट और आप याद रखिएगा कि स्विट्जरलैंड किन किन रैंकिंग में, इंडेक्स में नंबर एक पर है। देखिए, आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग 2021 में स्विट्जरलैंड नंबर एक पर है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में स्विट्जरलैंड नंबर एक पर है। मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में नंबर एक पर है। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग 2021 में स्विट्जरलैंड नंबर एक पर है। वहीं डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क भी कई में है, जैसे कि भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2021 में डेनमार्क जो है नंबर एक पर है, पर संयुक्त रूप से नंबर एक पर तीन देश हैं, डेनमार्क, न्यूजीलैंड और फिनलैंड। इसके अतिरिक्त जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भी डेनमार्क जो है वो नंबर एक पर है। इसके साथ ही आप देखेंगे तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 में डेनमार्क नंबर एक पर है और लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2021 में भी डेनमार्क जो है वो नंबर एक पर है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने जो महत्वपूर्ण वैश्विक या Global Indexes हैं उनके बारे में चर्चा की। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।